आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार, नमो बुद्धाय। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त Deepak और आप देख रहे हैं NURSING FACT FINDING। तो आज हम जानेंगे abbreviation के बारे में। Abbreviation होता है संक्षिप्त रूप, मतलब किसी भी वर्ड की शॉर्ट फॉर्म। जब डॉक्टर किसी डिजीज के ट्रीटमेंट के लिए पर्ची पर मेडिसिन लिखते हैं तो प्रत्येक मेडिसिन के लास्ट में एक abbreviation लिखा होता है, जिसमें लिखा होता है कि ये मेडिसिन दिन में कितने टाइम लेनी है और कब लेनी है। तो देखते हैं कौन से abbreviation का क्या मतलब होता है। तो सबसे पहला है ए सी। ए सी का मतलब होता है बिफोर मील्स। बिफोर मील्स मतलब खाना खाने से पहले। तो आप ये सोच रहे होंगे कि ए सी का मतलब बिफोर मील्स कैसे हो गया, ये तो ए है, ये सी है, तो इसका मतलब बिफोर मील्स कैसे हो गया, कैसे हुआ? तो ए का मतलब होता है लेटिन वर्ड। ये जो ए और सी है ये लेटिन वर्ड से abbreviation बना है। तो ए का मतलब होता है एंटी और सी का मतलब होता है साइबम। एंटी साइबम इसका मतलब होता है, इसका मतलब होता है एंटी साइबम। तो ये है लेटिन वर्ड में, ये भी लेटिन वर्ड में है, ये सारे के सारे लेटिन वर्ड में है, ठीक है। पर इनका मतलब हम देखेंगे इंग्लिश में और हिंदी में, हम लेटिन में नहीं पढ़ रहे। तो कोई भी मेडिसिन है, कोई भी डॉक्टर ने मेडिसिन लिखी, उसके लास्ट में जो भी लिखता है, छोटा सा लिखता है, शॉर्ट फॉर्म लिखता है, बिल्कुल शॉर्ट फॉर्म, वो लिखते हैं ऐसे ए सी, जैसे बिफोर मील्स इसका मतलब हुआ। सेकंड है पी सी। अगर पी सी लिखा हो किसी मेडिसिन के पीछे तो उसका मतलब होता है आफ्टर मील्स, मतलब खाना खाने के बाद। थर्ड है ओ डी। ओ डी का मतलब होगा वंस ए डे, दिन में एक बार। bd, bd का मतलब हुआ टू टाइम्स ए डे, दिन में दो बार लेनी है। tds three times a day, मतलब ये मेडिसिन दिन में तीन बार लेनी है। ये है q4h। q4h का मतलब हुआ एवरी फोर आवर, मतलब प्रत्येक चार घंटे में लेनी है इसको, मतलब दिन में छह बार लेनी है इसको। नेक्स्ट है q6h, इसका मतलब हुआ एवरी सिक्स आवर, मतलब प्रत्येक छह घंटे में लेनी है, मतलब दिन में चार बार। sos, sos का मतलब है इन इमरजेंसी, इमरजेंसी कंडीशन में लेनी है इसको अगर ज़्यादा जरूरत हो तो। नाइन, नाइन्थ है hs। hs का मतलब होता है at bed time, at bed time, bed time मतलब सोते समय लेनी है इसको। सबसे लास्ट में आता है stat, stat. Stat का मतलब होता है इमीडिएटली, इमीडिएटली का मतलब होता है तुरंत, अभी जो मेडिसिन लेनी है वो होता है stat. तब stat का लेटिन वर्ड क्या है, लेटिन लैंग्वेज क्या है, कौन सी लैंग्वेज, कौन से वर्ड से इसको stat को लिया गया है। तो इसमें लेटिन भाषा में अगर इसको बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, इसको बोलते हैं स्टैटिंग, स्टैटिंग को बोलते हैं स्टैटिंग, ठीक है। और ए सी इसको क्या बोलते हैं, एंटी एंटी साइबम, एंटी साइबम। तो कल हम पढ़ेंगे रूट ऑफ मेडिसिन से रिलेटेड abbreviation. तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर अब भी कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। शुक्रिया।